गीजर के अंदर बिल्कुल भी current नहीं है, अब मैं इसके अंदर current पैदा करके देखता हूँ, यहाँ पर यह देख सकते हैं, यह wire है, अब हमारे गीजर को हम fail करके देखेंगे, ठीके तो मैं इसके अंदर phase connection दूँगा, यहाँ पर और यहाँ पर यह देख सकते हैं, guys यह और आपके नहाने से पहले ही आपको awareness हो जाएगी कि हमारा गीजर खराब है, अगर आपके घर में proper earthing है, तो आपको यह trick लगाने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है,